हेलो नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बेहतर बना रहे होंगे दोस्तों। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि एनटीपीसी और ग्रुप डी दोनों के लिए भी जो एग्ज़ाम डेट है दोस्तों क्लियर हो गए हैं, यानी एग्ज़ाम डेट घोषित कर दिए गए हैं। तो एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए दोस्तों, ठीक है, आ, हम एक टेस्ट सीरीज चलाने जा रहे हैं जो मैथ से होगा दोस्तों, और मैथ के हम उन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे दोस्तों जो ग्रुप डी और एनटीपीसी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। और उम्मीद करता हूं दोस्तों इससे आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ होने वाला है दोस्तों इस टेस्ट सीरीज से। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों, ये टेस्ट सीरीज आपको पसंद आएगा। दोस्तों ये आपको पता है कि ये जो जितने क्वेश्चन हमने उठाए हैं दोस्तों ये आ, टेस्ट सीरीज से ही उठाए गए हैं। आपको पता है कि आ, टेस्ट सीरीज है आपका सबसे अच्छा टेस्ट सीरीज माना जाता है ग्रेड अप का और या टेस्ट बुक का, तो ये टेस्ट बुक से ही लिया गया है दोस्तों। टेस्ट बुक के क्वेश्चन है दोस्तों जो N T P C C B two के क्वेश्चन है, जो भी टेस्ट सीरीज बनाया है C B two test book ने सी बी टी टू के लिए, तो उसी में से क्वेश्चन उठाए गए हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी तरह समझ में आएगा और यह क्वेश्चन बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझना पड़ेगा दोस्तों, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होने वाले हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें तो जो पहला क्वेश्चन है क्या है, cos theta plus sec theta equal to two है। तो कॉस पे cosec six theta plus sec six theta six cos पे power six theta plus sec power six theta, तो इसका वैल्यू आपसे पूछा गया है। तो देखिए एक पैटर्न बनता है दोस्तों, यक्स स्क्वायर प्लस एक बटे यक्स स्क्वायर का अगर मान टू हो दोस्तों तो यक्स पे कितना ही पावर लगा देंगे, ठीक है, कितना ही पावर लगाकर पूछे तो हम उसका मान दो ही रखते हैं। कितना आता है, दो ही आता है दोस्तों। अब ऐसा क्यों होता है तो आप करके भी देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीका है दोस्तों। अब पावर यहाँ पर सम होना चाहिए, विषम नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी यक्स पे पावर अगर कहें फोर है और प्लस एक बटे एक्स पे पावर फोर है तो इसका भी वैल्यू कितना होगा, दो होगा। पावर सम होना चाहिए। तो यहाँ पर अगर देखें आप तो cosec theta plus sec theta है, cos theta plus sec theta है, तो देखिए कॉस थीटा और प्लस सेक थीटा, इनकी वैल्यू की अगर बात करें तो इनका वैल्यू क्या हो जाएगा, इनका वैल्यू आपसे पता करना है दोस्तों। तो ठीक है, कॉस थीटा हो गया, ठीक है, क्या हो गया, कॉस थीटा, और इसको देखेंगे तो आपका हो जाएगा एक बट्टे कॉस थीटा हो जाएगा, एक बट्टे क्या आ जाएगा कॉस थीटा। एक अब देखिए कौन सा पैटर्न बना भाई, पैटर्न बन गया आपका कौन वाला, यक्स यक्स प्लस एक बटे यक्स का पैटर्न बन गया। तो क्या आप बताइए कि यक्स कॉस थीटा, यहाँ पर भी कॉस थीटा, तो इस पैटर्न पे बना, इसका वैल्यू कितना है भाई? तो इसका वैल्यू है आपका दो, इसका वैल्यू कितना है दो। तो आप देख सकते हैं इसमें कितना हो पावर लगा दीजिए, कॉस सिक्स थीटा प्लस एक बटे cos six theta equal to क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर दो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। दो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो जब भी इस पैटर्न का सवाल हो, आप बिना पेन पेपर उठाए दोस्तों आराम से ऑप्शन दो पर टिक करके चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, लेकिन एक चीज़ गौर करिएगा कि यहाँ पर जो होगा, ठीक है, सम होना चाहिए, विषम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात आप गौर करिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखेंगे और इसको ध्यान से समझेंगे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप इसको भी अच्छी तरह से समझ पाएंगे। और एक क्वेश्चन देखिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, एक संख्या स्वयं के 40% से 120 अधिक है, उस संख्या का 45% क्या होगा आपसे पूछा गया, कोई दिक्कत नहीं। क्वेश्चन को छोटा करते हैं फिर इसको सॉल्व करते हैं। देखिए ध्यान से, देखिए 40% का अगर मतलब की बात करें तो 40% का वैल्यू क्या होता है भाई? तो आप कहेंगे दो बट्टे पाँच होना चाहिए। क्या होगा? दो बट्टे पाँच। इसका अर्थ है कि अगर वो संख्या पाँच है तो उसका चालीस परसेंट कितना आ जाएगा, दो हो जाएगा। तो कहा ही जा रहा है कि जो संख्या है अपने चालीस परसेंट कितना, एक सौ बीस अधिक है, लेकिन आप देखेंगे यहाँ पर कितना अधिक है भाई, तीन अधिक है। तो तीन का वैल्यू कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया। तो पूछा जाएगा एक का वैल्यू बता दीजिए, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे चालीस, चालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अब देखिए एक का वैल्यू जब चालीस हो गया तो टोटल कितनी संख्या कितना है, पाँच है, तो पाँच का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो पाँच का वैल्यू हो जाएगा पाँच गुणे चालीस, यानी आ जाएगा कितना, दो सौ। कितना आ जाएगा, दो सौ आ जाएगा। अब आपसे पूछा कि पैता, जो संख्या उसका पैंतालीस परसेंट पूछा है, तो दो सौ का जब पैंतालीस परसेंट आप निकालेंगे दोस्तों, दो सौ का पैंतालीस परसेंट तो क्या हो जाएगा भाई, दो जीरो दो जीरो खत्म, और ये कितना आ जाएगा, नब्बे आ जाएगा। कितना आ जाएगा, नब्बे। तो नब्बे क्या बन जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन दो जो है वो राइट हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप इसको भी समझे होंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर देखिए अगला जो क्वेश्चन क्या है, कहा जा रहा है कि कीरा और कीकी, ठीक है, दो लोग हैं। अगले क्वेश्चन को देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है दोस्तों, कहा गया है कि जो कीरा और कीकी दो लोग हैं, जब एक साथ काम करती हैं तो एक काम को आठ दिन में पूरा करती हैं। देखिए कीरा को हम लिखते हैं के आई से, और कीरा और कीकी को हम लिखते हैं के के से लिखते हैं। क्या लिखते हैं, के के। देखिए कीरा और कीकी क्या है, एक काम को कितने दिन में, आठ दिन में कर लेती हैं। एक दिन में एक काम को आठ दिन में। अब कहा जा रहा है कि कीकी अकेले उसे बारह दिन में करती है, तो जो कीकी है ये अकेले उसको कितने दिन में, बारह दिन में कर लेती है। तो हम इस तरह के क्वेश्चन में क्या करते हैं, सबसे पहले टोटल वर्क पता करते हैं। देखिए टोटल वर्क कैसे पता करेंगे, तो टोटल वर्क पता करने का मतलब क्या है, ए आप इसको क्या कर लीजिए, इनका एलसीएम ले लीजिए, तो बारह आठ का एलसीएम कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। अब देखिए जब आठ से चौबीस को काटेंगे तो कितने बार में, तीन बार में, और जब बारह से चौबीस को काटेंगे तो कितने बार में, दो बार में। इसका अर्थ ये हो गया कि कीरा और कीकी एक दिन में तीन काम करती हैं, जबकि कीकी अकेले कितने, दो काम। तो देखिए जब कीकी अकेले दो काम कर रही है और कीरा और कीकी एक दिन में तीन काम कर रही हैं, तो इसका अर्थ है कि जो कीरा होगी ना वो कितना काम कर रही होगी, एक काम कर रही होगी। अच्छा, अब आपसे क्वेश्चन में क्या कहा गया है, कहा गया है कि चार, मतलब दोनों जो चार दिन तक सात काम करती हैं। देखिए अगर ये दोनों चार सात काम कर रहे हैं तो देखिए एक दिन में कितना काम कर रहे हैं, तीन काम, तो चार दिन में कितना काम कर लेंगे, चार गुणे तीन यानी बारह काम तो कंप्लीट कर लेंगे। अब क्या कहा गया भाई, कहा गया है कि जो कीरा है वो शेष काम को कितने दिन में खत्म कर पाएगी। तो कीरा एक दिन में कितना काम कर रही है, एक काम कर रही है, शेष काम कितना है, बारह है, तो बारह काम खत्म करने के लिए कितना दिन लगेगा, बारह दिन तो लगेगा ही लगेगा। यानी इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या जाएगा, बारह हो जाएगा, और ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए क्या हो गया, राइट हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आप इसको भी अच्छी तरह समझेंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, यहाँ पर देखिए, अगर इस क्वेश्चन की आप बात करेंगे तो देखिए क्या है, पचहत्तर लीटर दूध और पानी के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात एक और दो था। देखिए दूध और पानी का अनुपात कितना था, एक, ये हो गया मिल्क और ये हो गया आपका वाटर। इनका जो अनुपात है कितना है, इसको छोटा कर लेते हैं थोड़ा सा। इनका जो अनुपात है कितना कितना है भाई, आ, एक और दो का था पहले। अब हुआ क्या दोस्तों, कहा जा रहा है कि इनका अनुपात एक तीन बनाने के लिए कितना दूध पानी डालना पड़ेगा। ठीक है, अनुपात जो है एक और तीन का बनाना है तो कितना पानी डालना पड़ेगा। तो साफ साफ देख सकते हैं कि चूंकि पानी डाला गया है तो दूध तो पहले जितना रहेगा उतना अब भी रहेगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ भी एक दूध है और यहाँ पे एक दूध है, लेकिन पानी क्या देख रहे हैं आप, एक बढ़ गया है। लेकिन क्वेश्चन से क्या कहा जा रहा है, देखिए ध्यान से, कि जो टोटल मिक्सर है ना, दो एक कितना है, तीन है, दो एक कितना है, तीन। लेकिन क्वेश्चन कह रहे हैं तीन नहीं है भाई, कितना है, पचहत्तर है। तो तीन का वैल्यू कितना हो गया, पचहत्तर के बराबर हो गया। तो एक का वैल्यू कितने के बराबर हो जाएगा, पच्चीस के बराबर हो जाएगा। और जब एक का वैल्यू पच्चीस के बराबर हो जाएगा, यानी एक लीटर एक पानी डाला गया है, यानी पच्चीस लीटर पानी डाला गया होगा। कितना पानी, पच्चीस लीटर पानी डाला गया होगा, यानी ऑप्शन नंबर दो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और उम्मीद करता हूँ इसको भी आप अच्छी तरह समझे होंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर आगे चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अगले क्वेश्चन को, देखते हैं ध्यान से क्या कर रहे हैं। देखिए अगर इस क्वेश्चन को आप ध्यान से देखेंगे तो कहा जा रहा है कि एक शहर में पचपन परसेंट व्यक्ति टेलीविजन पर समाचार देखते हैं। देखिए पचपन परसेंट जो व्यक्ति हैं वो कहाँ देख रहे हैं, टेलीविजन पे। ठीक है, और चालीस परसेंट अखबार पढ़ते हैं। देखिए टेलीविज़न पे कितने हैं भाई, आ, टेलीविज़न पे हैं जो पचहत्तर परसेंट, ठीक। न्यूज़पेपर कितने देखते हैं भाई, चालीस परसेंट। और पच्चीस ना तो अखबार पढ़ते हैं और ना ही टेलीविज़न पर समाचार देखते हैं, यानी पच्चीस कुछ भी नहीं कर सकते हैं। सॉरी ये पचहत्तर नहीं है, टेलीविज़न पे कितने, पचपन परसेंट है। तो जो पच्चीस वाले हैं दोस्तों, और ये कितना है भाई, चालीस परसेंट। जो पच्चीस परसेंट हैं ना तो अखबार पढ़ते हैं और ना ही टेलीविज़न देखते हैं, यानी पच्चीस परसेंट कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो टोटल जो है, टोटल आपके जो पचा पचहत्तर परसेंट जो लोग हैं, ये तो या तो टेलीविज़न देखेंगे और या तो अखबार देखेंगे, या तो क्या कर देंगे, टेलीविज़न देखेंगे या तो अखबार अखबार देखेंगे। अब देखिए यहाँ टोटल कितने, पचहत्तर परसेंट लोग हैं, लेकिन यहाँ पर अगर देखें तो पचपन परसेंट क्या हो रहे हैं भाई, पचपन परसेंट तो क्या कर रहे हैं, पचपन परसेंट टेलीविज़न देख रहे हैं। फिर चालीस परसेंट क्या कर रहे हैं भाई, चालीस परसेंट क्या देख रहे हैं, अखबार देख रहे हैं, ठीक है। चालीस परसेंट क्या कर रहे हैं, अखबार देख रहे हैं। अब जो देखिए, अब जाहिर सी बात है भाई, इसमें कुछ लोग होंगे जो दोनों देख रहे होंगे, यानी दोनों में काउंट हो गए होंगे। तो हम इसमें क्या करेंगे, मान लीजिए यक्स लोग जो हैं वो दोनों देख रहे हैं, तो हम यक्स को घटा देंगे। अब देखिए पचपन और चालीस कितने हो गए भाई, पचहत्तर ये हो गया, और पचपन चालीस कितने हो गए, तो हो गए आपके पंचानवे। कितने हो गए, माइनस पंचानवे, और इधर हो गया माइनस यक्स, माइनस यक्स, यानी यक्स का मान कितना आ गया भाई, यक्स का मान आ जाएगा माइनस एक्स का मान आ जाएगा पंचा बीस आ जाएगा, कितना आ जाएगा बीस, माइनस बीस। अब यक्स का मान आ गया आपका बीस परसेंट, यानी जो बीस परसेंट लोग हैं दोस्तों, ठीक है, बीस परसेंट लोग ये क्या कर रहे हैं, यह दोनों देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में कहा गया है कि जो चालीस हजार, जो चार हजार व्यक्ति अखबार पढ़ते हैं और टेलीविजन समाचार पर दोनों देखते हैं, यानी चालीस जो चार हजार व्यक्ति हैं वह क्या करते हैं, दोनों काम करते हैं, यानी अखबार भी पढ़ते हैं और टेलीविजन भी देखते हैं। लेकिन क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि चालीस परसेंट नहीं कि भाई कितने, चालीस हजार, चार मतलब चार हजार नहीं है, कितने हैं, बीस परसेंट है, यानी बीस बराबर किसके हो गया, बीस बराबर हो गया चार हजार के। तो देखिए हमको निकालना है क्या, टोटल जनसंख्या निकालनी है। तो टोटल जनसंख्या कितने होंगे, सौ होंगे। तो बीस को सौ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पाँच से गुणा करना पड़ेगा। तो पाँच गुणे बीस इधर हो गया और पाँच इधर गुणा कर दीजिए, तो पाँच गुणे चार हज़ार इधर हो गया, तो पाँच होगा कितना हो गया बीस, यानी यहाँ पर हो गया बीस हज़ार। कितना हो गया भाई, बीस हज़ार हो गए। कितने हो गए भाई, बीस हज़ार, यानी जनसंख्या कितना हो गया, बीस हज़ार हो गया। तो उम्मीद करता हूँ इसको भी आप अच्छी तरह समझेंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, यहाँ पर देखिए कहा जा रहा है कि एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करना आपको, भुजाओं का अंतर बारह सेमी दिया गया है और भुजाओं का अनुपात एक ग्यारह संबंधित नौ है। ध्यान से समझिएगा। अगर मान लेते हैं कि जो भुजाएँ हैं वो क्या है, ग्यारह एक्स है और नौ एक्स है, ग्यारह एक्स और नौ एक्स है, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि इनका अंतर कितना हो गया भाई, तो अंतर आपका हो गया तीन एक्स, सॉरी दो एक्स, अंतर कितना हो गया, दो एक्स हो गया। अच्छा, लेकिन कहा जा रहा है कि जो अंतर है कितना है, बारह है, तो दो एक्स का वैल्यू कितना हो गया, बारह, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, छः आ गया। कितना आ गया भाई, एक्स का वैल्यू कितना आ गया, छः आ गया। अब इसका अर्थ हो गया कि जो आपके भुजाओं का अनुपात, यानी आपसे पूछा क्षेत्रफल पूछा है, तो क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे भाई, क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी ग्यारह यक्स गुणे क्षेत्रफल आपसे पूछा गया ना, हाँ, ग्यारह एक्स गुणे नौ एक्स। अब देखिए क्या हो जाएगा, ग्यारह नौ कितना हो गया, निन्यानवे तो यही हो गया, और यक्स गुणे एक्स कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, और एक्स का मान कितना है, छत्तीस है। जब इसका आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना, आपका आप आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी छत कितना है भाई, ऑप्शन नंबर ए की अगर बात करें तो पैंतीस हज़ार चौंसठ हो जाएगा। कितना हो जाएगा, पैंतीस सौ चौंसठ हो जाएगा, पैंतीस सौ चौंसठ। तो उम्मीद करता हूँ आप इसको भी समझे होंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर चलते हैं आगे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, यहाँ पर देखिए अगला अगला क्वेश्चन है, कहा जा रहा है चक्रवृद्धि ब्याज पर जो धनराशि है दो वर्षों में इतने रुपया हो जा रहा है और तीन वर्षों में इतना हो जा रहा है। अब ध्यान से समझिएगा क्या होता है चक्रवृद्धि ब्याज में दिक्कत क्या है दोस्तों कि इसमें जैसे पहले साल का मान लीजिए एक हो गया, दो वर्ष वाला हो गया, और फिर ये आपका हो गया तीन वर्ष वाला हो गया। तो आपको पता है कि इसमें हर वर्ष का जो ब्याज होता है वो मूलधन में कन्वर्ट हो जाता है, यानी इस वर्ष के लिए जो मूलधन है दोस्तों कौन काम करेगा, यानी दूसरे से तीसरे वर्ष के लिए मूलधन कौन बन जाएगा, बावन उनतीस का हो जाएगा, बावन उनतीस का हो जाएगा मूलधन जाएगा, सॉरी बावन उनतीस करें बावन नब्बे एक आ जाएगा मूलधन हो जाएगा। अच्छा, तो अगले तीसरे वर्ष के लिए जो मिश्रधन है वो क्या हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा छः हजार तिरासी दशमलव पाँच, एक क्या हो गया मिश्रधन हो गया। अब घटाने पे आएगा कितना, तो देखिए ये हो गया पाँच, तेरह में से आप क्या कर दीजिए नौ घटा दीजिए, सॉरी एक सेकेंड, यहाँ पर अगर घटाने की बात करें तो देखिए ये आपका पाँच हो गया, पॉइंट लग गया, तीन में से जीरो जाएगा तीन हो जाएगा, आठ में से नौ जाएगा यानी नौ हो जाएगा, फिर आपका नौ में से दो जाएगा तो आपका नौ में से दो जाएगा सात हो जाएगा, और फिर आपका पाँच से पाँच जाएगा जीरो हो जाएगा। मतलब क्या है, इतना क्या हो गया, ब्याज बढ़ गया तीसरे वर्ष के लिए। और ये ब्याज किस पे लगा है, तो जो ब्याज लगा है दोस्तों ये लगा है पाँच सौ उनतीस यानी बावन हज़ार नौ सॉरी बावन सौ नब्बे पे लगा हुआ है। और इसको हम क्या कर देंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे कर देंगे, सौ से मल्टीप्लाई करेंगे। और जब सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए जीरो से जीरो यहाँ पर एक खत्म और एक जीरो से ये पॉइंट का जगह हट जाएगा, यानी सात नौ तीन पाँच बटे कितना, बावन नौ। अब इसको जब कैंसिल करेंगे दोस्तों तो ये आपको मिल जाएगा कितना, पंद्रह परसेंट मिल जाएगा। आप कैंसिल करके देख सकते हैं, इसको जब कैंसिल करेंगे तो पंद्रह बार में चला जाएगा। अब देखिए आप कहना चाहते कर सकते हैं, देखिए जब आप बावन नौ में पंद्रह से गुणा करिए तो देखिए पंद्रह नौ कितना हो जाएगा भाई, एक सौ पैंतीस, पंद्रह दूना तीस और तीस और तेरह तिरालीस हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पचहत्तर चार हो जाएगा उन्यासी, मतलब ये पंद्रह बार में खत्म हो जाएगा। यानी अगर हम कह सकते हैं तो जो रेट हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट का दर होगा। कितने का होगा, पंद्रह परसेंट दर से क्या किया गया है, उस ब्याज मतलब धन को दिया गया है ब्याज पर। तो उम्मीद करता हूँ इसको भी आप अच्छे से समझोगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए फिर आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है यहाँ पर देखें, कहा जा रहा है कि एक व्यक्ति है, ठीक है, एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के कुछ सिक्के रखे गए हैं, ये सिक्के दिए गए हैं। यदि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या छियानवे है तो सिक्कों की कुल राशि ज्ञात करनी है आपको। देखिए कहने का अर्थ क्या है कि ये जो सिक्कों की संख्या का अनुपात दिया गया है इसको कैसे करेंगे, one point two one by two ratio one by three ratio one by four. इनको आपस में कैसे करते हैं, बराबर करते हैं। तो कैसे करेंगे बराबर, तो देखिए दो तीन अगर चार का आप एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। और आप बताइए कि अगर इसको आप बारह बनाना चाहते हैं दो को, तो छः से इसमें गुणा करना पड़ेगा। जब यानी आप ऐसे कहें सब में बारह से गुणा कर दीजिए, कुछ नहीं करना है, सब में क्या करना है भाई, बारह से गुणा करना है। तो जब आप एक बट्टे दो में बारह से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। एक बट्टे तीन में बारह से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और इसका कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यानी ए बी और सी का जो रेशियो निकल गया अच्छा सॉरी, ये पैसा है, तो वन सेकेंड इसको हम ऊपर वाला मिटा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आपका एक रुपया, ये आपका पचास पैसा का मतलब एक बटे दो रुपया, और ये आपका पच्चीस पैसा मतलब एक बटे चार रुपया। कहा जा रहा है कि पैसे के सिक्के की संख्या यानी पचास पैसे के जो सिक्कों की संख्या है छियानवे है, सिक्कों की कुल राशि ज्ञात करनी है। तो पचास पैसे के सिक्के कितना है, देखिए छियानवे है दिया गया है, लेकिन अगर देखें क्वेश्चन से तो चार, ये कितना है, सिक्कों की संख्या कितना है, चार है, चार किसके बराबर हो गया, छियानवे के बराबर हो गया। जिसको आप कैंसिल करेंगे तो देखिए चौबीस बार में खत्म हो जाएगा, यानी एक का वैल्यू कितना आ गया, चौबीस आ गया, एक का वैल्यू आपका हो गया चौबीस। अब देखिए क्या करना है, आपसे क्या पूछा है भाई, यानी अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो सिक्कों की संख्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, यहाँ पर जो सिक्कों की संख्या हो जाएगी, यहाँ पर आप चौबीस से क्या कर दीजिए, गुणा कर दीजिए, तो छः है तो यहाँ पर चौबीस से गुणा कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए जब यहाँ पर देखिए जब चौबीस से गुणा करेंगे तो कितने बार में, तो छः करना छः हो गया, और छः चौका चौबीस, और छः दूना बारह, बारह दू चौदह, यानी कितना आ गया, एक सौ चौवालीस आ गया। अब इसको समझिए, यहाँ पर क्या है, एक बटे दो है और जो ये चार है, तो क्वेश्चन कहा गया है चार नहीं कितना है, चौबीस है, कितना है भाई, चौबीस। तो यहाँ अगर देखें तो एक बटे दो से जब चार में भाग करेंगे, एक बटे यानी ऐसे कहें, इसको ऐसे कर सकते हैं, देखिए एक बटे दो हो गया, गुणे कितना हो गया, चार हो गया, और गुणे कितना हो गया, चौबीस हो गया, ठीक है। जब इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे आप, ठीक है, तो कितना निकल जाएगा भाई, तो ये आपका निकल जाएगा, दो से इसको कैंसिल करें तो कितने बार में, दो बार में, और चौबीस दूना कितना निकल जाएगा, अड़तालीस, कितना निकल जाएगा, अड़तालीस। तो मतलब प्लस यहाँ पर क्या कर देंगे, अड़तालीस कर देंगे, प्लस अड़तालीस, ठीक है। उसके बाद आप देखें तो यहाँ पर क्या है, तीन है, तो इसको करेंगे तो एक बट्टे चार गुणे तीन और गुणे कितना, चौबीस, कितना जाएगा, चौबीस। काटेंगे तो कितने बार में, छः बार में, और एक छः तीन कितना जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो जोड़ लीजिए भाई, तो प्लस यहाँ पर क्या कर लेंगे, प्लस अट्ठारह कर लेंगे। आठ आठ सोलह चार बीस को जीरो, चार एक पाँच, पाँच चार नौ, नौ दो ग्यारह, और ये होगा दो सौ दस। कितना बन रहा है, दो सौ दस। यानी अगर हम कहें कि जो टोटल सिक्कुल राशि है दोस्तों वो कितना है, दो सौ दस रुपये। कितने हैं, दो सौ दस रुपये। तो उम्मीद करता हूँ इसको भी आप अच्छी तरह समझे होंगे, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं हुआ होगा। चलिए ठीक है, फिर आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है।